आपके emotions कहां थे हमें मालूम है लड़ाई समविधान को बचाने की थी constitution को बचाने की थी और मैं आपको सच बताऊ तो मेरे mind में था पहले से जब इन्हों ने हमारा bank account cancel किया जब चीफ मिनिस्टर्स को जेल में डाला पार्टियां तोरी मेरे mind में था कि हिंदुस्तान की जनता अपने समविधान के लिए एक साथ खड़ी होके लड़ जाएगी और ये सच साबित हुआ मुझे में भरोसा था और मैं हिंदुस्तान की जनता से इंडिया गड़बंदन के पार्टनर्स से कॉंग्रेस पार्टी के हमारे सब नेताओं और बबबर शेर कार्यकरताओं से दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ आपने सविधान को बचाने का पहला और सबसे बड़ा कदम ले लिया है कॉंग्रेस पार्टी कॉंग्रेस पार्टी ने इस चुनाओं में कॉंग्रेस पार्टी के सब नेताओं ने दो तीन चीजें की सबसे पहले हमने इंडिया गड़बंदन के पार्टनर्स की रिस्पेक्ट की उनकी जो विशिस थी उनको हमने साथ लिया और आपने देखा होगा कि जहां भी गड़बंदन लड़ा हम एक होके लड़े दूसरी बात कॉंग्रेस पार्टी ने क्लैरिटी से हिंदुस्तान को एक निया विजन दे दिया है प्रो पूर विजन प्रो प्रोडक्शन विजन हिंदुस्तान को इंडिया गड़बंदन ने साफ दे दिया है यह जो हमारा performance हुआ है, इंडिया गडबंधन का performance हुआ है, इसके पीछे constitution, जो reservation पर BJP ने आकरमन किया, गरीबी, अदानी जी के आपने stocks तो देखे होंगे, देखें, देखें उस stocks उनके, तो बड़ी interesting बात है, जनता अदानी जी को मोधी जी से directly correlate कर रही है, मोधी जी की हार होती है, stock market कहता है भाई आप मोधी जी गए तो अदानी जी गए, मतलब direct relationship है, corruption की relationship है, और देख ने नरेंदर मोधी जी को साफ कह दिया है, कि हम आपको नहीं चाते हैं, and this is the main thing that this election has said, the country has unanimously and clearly stated, we do not want Mr. Narendra Modi and Mr. Amit Shah to be involved in the running of this country, we do not like the way they have run this country, we do not appreciate the way they have attacked the constitution, we do not appreciate the way they have run this country for the last 10 years. So that is a huge message to Mr. Narendra Modi, I'd like to thank everybody who has participated in this election, I am extremely proud of the people of India, I am extremely proud of the people who have resisted this onslaught on the constitution. और अंत में मैं आपको कह दूँ कि इसको बचाने का काम हिंदुस्तान के सबसे गरीब लोगों ने किया है, सबसे गरीब लोगों ने किया है, मजदूरों ने किया है, किसानों ने किया है, गलेतों ने किया है, आदिवासियों ने किया है, पिछडों ने किया है, इन लोगों ने इस Constitution को बचाया है, इस Constitution ये Constitution देश की अवाज है, बहुत सारे लोग ने इसको नहीं बचाया, छुप रह गए थे, मगर हिंदुस्तान के सबसे गरीब लोग, सबसे कमजोर लोग खड़े हो गए और उन्होंने इस Constitution का बचाया, मैं उनका धन्यवाद करना चाहता हूं, उनसे कहना चाहता हूं कि Congress Party आपके साथ खड़ी है, जो हमने आपको वाइदे किये थे, हम वो वाइदे आपके पूरे करेंगे, जाती जन गरना, महलक्ष्मी, ये हमारे वाइदे हैं, धन्यवाद. एक मिनिट शांत हो जाईए एक मिनिट खरके जी और राहूल जी आपका चार पांच सवार लेंगे संजीव हाँ जी एक मिनिट एक एक करके चिलाईएगा मत प्लीज चिलाईएगा मत था संजीव। मृथ एक मिनिट एक नपराका ऑ। communities तरही एक मिनिट एक मिनिट बढ़ेन लूज थीवोश चे रही लुझे मठिए एक मिनिट बद्यूट सब्र केकिन वोत द्मीट्ट ने क्लेशं एक नूटेकर स्वित्वाटम्ट झेutta लेंट. 69 00 o। क्रिएड, जरे बिएका कई ए एकी कर्मीदेने शाबना ही। आप ये कह रहे हैं कि ये हिंदुस्तान के गरीब की जीत है समिधान बचाने की जीत है तो अगर आप लोग विपक्ष में बैठते हैं और सरकार बनाने की पहल नहीं करते हैं तो कैसे उनको आगे उनका हग दिलाने के लिए आगे आपाएंगे वह वह सवाल आप मतलब दूसरे तरीके से पूछ रहे हो कल डिसाइड होगा इंडिया गटबंधन की मीटिंग है कल हमारा लाइन दिसाईड करेगा बड़ी फाइन लाइन है तो जो इंडिया गटबंधन डिसाइड करेगा उस पर हम एक्षिन लेंगे सर खरगे साथ भी आपसे पूछना चाहते थे कि यहाँ पे बीजेपी में जश्न हो रहा है और उनके साथ से एंडिये को मिजॉरिटी मार्क से उपर मिला है तो एंडिये सरकार बना रही है तो यहाँ पर क्या आपको लगता है कि आपने का नेतिक अधार पर प्रधानमंती नरेंद मोदी को नहीं बने रहना चाहिए क्या आपको लगता है कि बीजेपी में भी खेमे बंदी होगी इसको लेके और क्या खुद नरेंद मोदी को यह फैसला लेना चाहिए देखिए अभी राहूल गांदी जी ने आपके सामने स्पस्ट किया जब तक हम अपने अलाइंस पार्टनर से बात नहीं करेंगे और जो नए पार्टनर हमको जुड़ने वाले हैं उनसे भी किस तरीके से हम बात करके अपने को मिजॉर्टी बना सकते हैं वो देखिएंगे सारे स्टैटेजीज अगर यही मैं बोलूँगा फिर मोदी जी हुशार हो जाएंगे इसलिए जराम जी जराम जी जराम जी जराम जी सर्ट राओटू जी खर्गे साथ ने जरएया के लिज़ प्रफिश करने के लिए और आप दोनों सीटों से जीते हैं बधाई आप कौन सी सीट रखने वाले हैं। नहीं, दोनों सीटों से जीता हूं और राइबरेलिय और वाइनार के जो वोटर्स हैं उनका दिल से धन्यवाद करना चाहता हूं। अब डिसाइड करना है कौन सी सीट पे मैं रहूंगा थोड़ा पूछूंगा और फिर डिसाइड करूंगा दोनों सीटों में तो नहीं रह सकता हूं बट अभी डिसाइड नहीं किया है राउल जी राउल जी भारत जोड़ो यात्रा के लिए जब आप निकले थे तब से लेके अब तक काफी लंबी यात्रा रही काफी बीच में उतार चड़ावाए अब सव का अकड़ा आपने चुआ है 2009 में जब इसी तरह का मेंडेट आया था तो पार्टी के अंदर दो राय थी एक हम विपक्ष में रहें पार्टी मजबूत करें या सरकार के साथ जाए 2009 में 2009 में तो क्या बात करें 2009 में दोबारा जब वहुमत मिला था तब एक रही थी कि आप विपक्ष की पॉलिटिक्स करके पार्टी को मजबूत करें अब मैं पुछ रहा हूँ दो चीज़ है यह जो मेंडेट मिला है आप अपोजीशन में रहके आप और पार्टी मजबूत करना चाहते हैं या सरकार प्राना चाहते हैं आप चाहते क्या है नहीं देखिए हम एक कोलिशन के भाग है ठीक है कॉंग्रेस पार्टी है बाकी पार्टिया है और उनके साथ अभी हमारा डिसकॉशन नहीं हुआ है हमने उन से कहा था इंडिया पार्टनर से कहा था कि चुनाओ के बाद पांच तारी को हमारी मीटिंग होगी और उस मीटिंग में हम ये जो सवाल है इसको डिसाइड करेंगे तो सच मुच में इस सवाल का जवाबा आज हमारे पास है नहीं कल होगा आपके लिए कहा गया कि राहूल गांदी ने अपने पीए को चुनाओ लाड़ा दिया अब उन्हीं किशोरी लाल शर्मा ने ने बीजेपी ने कहा था ने देखिए बीजेपी बीजेपी लोगों को रिस्पेक्ट नहीं करती है और आज उन्हीं किशोरी लाल ने हरा दिया तमीज से बात नहीं करती है मगर किशोरी लाल शर्मा जी जो हैं वो 40 साल से अमेठी में कॉंग्रेस पार्टी के लिए काम कर रहे हैं